नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें आपको कि आज bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं ने मुलाकात की है। बता दें आपको कि नीतीश कुमार ने सीधा यह निर्देश दिया है कि आंगनबाड़ी सेविकाओं का जो मानदेय है वो बढ़ाया जाएगा। आज एक शिष्टमंडल जो है वो मुलाकात करने के लिए पहुंचा था। तस्वीरें आपके स्क्रीन पर है। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ जो समाज कल्याण विभाग के मंत्री हैं वो भी वहां पर मौजूद हैं और वित्त विभाग के मंत्री विजय चौधरी तो वहां पर रहते ही हैं। तो तस्वीरें आपके स्क्रीन पर है कि इस तरीके से नीतीश कुमार जो है वो उन तमाम सेविकाओं से मुलाकात करते हुए एक अन्य मार्ग में नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से एक अन्य मार्ग स्थित लोक संवाद में bihar राज्य के आंगनबाड़ी सेविकाओं एवं सहायिकाओं का एक शिष्टमंडल ने शिष्टाचार मुलाकात की। शिष्टाचार मुलाकात के क्रम में आंगनबाड़ी सेविकाओं एवं सहायिकाओं ने अपनी समस्या मुख्यमंत्री के समक्ष रखी। मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी सेविकाओं की समस्या को सुनने के बाद कहा कि राज्य में आंगनबाड़ी सेवाओं में बेहतरी के लिए कई कदम उठाए गए हैं। आंगनबाड़ी उन्होंने कहा कि मानदेय में सम्मानजनक वृद्धि की जाएगी। उन्होंने कहा कि जो आंगनबाड़ी सेविकाएं एवं सहायिकाओं की हड़ताल अवधि में चयनमुक्त कर दी गई थी उनकी वापसी की जाएगी। इस अवसर पर वित्त वाणिज्य कर एवं संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी, समाज कल्याण विभाग के मंत्री मदन सहनी, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव, तमाम जितने भी आला अधिकारी हैं वो वहां पर मौजूद रहे और नीतीश कुमार के साथ जो है वो विजय चौधरी और मदन सहनी जो कि समाज कल्याण विभाग के मंत्री हैं। नीतीश कुमार ने यह भी निर्देश दिया है कि जो आंगनबाड़ी सेविका प्रदर्शन कर रही थी और प्रदर्शन के दौरान जिनको जो है वो हटाया गया उनको फिर से वापस ले आया जाएगा। यह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सीधा आश्वासन दिया और साथ ही साथ यह भी कहा है कि समय समय पर मानदेय बढ़ाता बढ़ता गया है, ऐसे में मानदेय जो है वो बढ़ाया जाएगा। ये नीतीश कुमार ने उन सेविकाओं को जो है वो कहा जाए कि एक तरीके से उनको आश्वासन दिया है। लेकिन फिलहाल देखने वाली बात यह होगी कि जिस तरीके से लगातार जो आंगनबाड़ी सेविका है वो धरना प्रदर्शन कर रही थी, जब bihar विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा था उस दौरान तमाम जितनी भी महिलाएं हैं वो सड़कों पर थी और दो दिनों तक जो है वो गर्दनीबाग जो धरना स्थल है वहां पर जो है रात्रि जो बिताई और उसके बाद ऐसे में आज नीतीश कुमार ने एक शिष्टमंडल से मुलाकात की। मुलाकात के बाद सीधे तौर पर उन लोगों को की जो मांग थी उस मांग को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मान लिया है। तो ये बड़ी खबर जो है वो राजधानी patna मुख्यमंत्री आवास से निकलकर सामने आई। बड़ी नेशन के साथ नमस्कार।